नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, कल का दिन शेयर बाजार के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्यों कह रहा हूं मैं ऐसा? एक स्टॉक इतनी पावर रखता है कि अपने हिसाब से मार्केट को चला दे। एंड यहां पे कल के सेशन में 16 यानी 16 ऐसे बड़े स्टॉक्स हैं जो अपनी अर्निंग्स पेश करने वाले हैं, यानी कि क्वार्टर टू के रिजल्ट्स। इसमें से कुछ बड़े नाम तो इतने हैवी वेटेज हैं जो अकेले ही निफ्टी को अपने हिसाब से डायरेक्शन देंगे। और सबसे बड़ी बात, आज रात साढ़े ग्यारह बजे फेड की मीटिंग है, उसका आउटकम भी आना है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, तो उस पर भी बाजार रिएक्ट करेगा। फिर कल के सेशन में कहीं ना कहीं जो हमारी एमपीसी की मीटिंग है, यानी भारतीय गवर्नमेंट, हमारे भारत के लिए जो बाजार के हिसाब से जो बहुत बड़ा दिन है कल इवेंट बेस, वो है एमपीसी की मीटिंग, उसका भी आउटकम आना है, प्लस ये 16 रिजल्ट्स। तो इन सब के बारे में आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं। और जैसा कि मैंने आप सभी के साथ लास्ट वीडियो में प्रॉमिस करा था कि आप कमेंट करिए, अपनी क्वेरी करिए, उस पर आंसर करूंगा। तो सबसे पहले अपने कमेंट्स वालों से ही बात कर लेते हैं। तो मैं स्टार्ट करता हूं, उस वीडियो को ओपन कर लिया है मैंने, इन्फोसिस वाली वीडियो पे आपके साथ शेयर करा था एंड बहुत ही कम समय हुआ है, कमेंट काफी ज्यादा हो गए हैं, तो मैं अभी सिर्फ इतनी ज्यादा शेयर कर पाऊंगा। ऑलरेडी ये बहुत सारे कमेंट आ गए हैं इस स्टॉक को लेकर इस वीडियो पे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, लगभग 14 मिनट हुए हैं वीडियो डले अपलोड करे हुए, तो जो कमेंट्स आए हैं इतनी देर में मैं उन पे ही आंसर दूंगा। बाकी ऑलरेडी 16 स्टॉक्स हैं, फिर दो इवेंट के बारे में भी बात करनी है। सबसे पहले प्रवीण जी का कमेंट है अदानी पावर को लेकर, तो 330 के अराउंड इस स्टॉक में सपोर्ट है। कल अदानी ग्रुप के लिए बड़ा दिन है, क्यों है? क्योंकि दो कंपनीज और अपने नंबर्स पेश करने वाली हैं, देखते हैं कैसा ट्रेड करता है। बाकी 330 के अराउंड सपोर्ट है, उसके भी बड़ा सपोर्ट, सबसे बड़ा सपोर्ट जिसे आप कह सकते हैं वो 295 पे है। आपके पास पोजीशन है, अगर आप रिस्क ले सकते हैं 295 के साथ होल्ड करिए, रिस्क नहीं ले सकते हैं तो उछाल पे निकल जाइए 350 के अराउंड जब भी बाउंस बैक मिलता है। विप्रो तीन सौ चौवन के हैं, थ्री हंड्रेड फिफ्टी फोर शेयर हैं, लॉस हो रहा है बहुत, एवरेज करूं डेफिनेटली अगर 360 के पास स्टॉक आता है तो आप एवरेज करिए, साढ़े तीन सौ शेयर्स हैं आपके पास, रखे रहिए, ये स्टॉक आपको आगे चल के फायदा देता हुआ दिखेगा, नो डाउट। आप टेंशन फ्री रखिए, बस आप समय दीजिए थोड़ा सा। अरुण राजपूत सेम कमेंट कर रहे हैं, तीन दो कमेंट करें इन्होंने, साढ़े पाँच सौ के भाव से इनके पास। ओके, नो नो प्रॉब्लम, आप नीचे जब भी मिले और ऐड करना, और कोशिश करो इसी लेवल पे आप 46 और ऐड कर लो ताकि आपके 400 शेयर्स हो जाएंगे और मेरे हिसाब से अराउंड 500 के पास आपका वो भी आ सकता है, बाइंग प्राइस आ जाएगा। वरुण बेवरेजेस और कैंपस के बारे में बताएं तो वरुण बेवरेजेस और कैंपस दोनों ही बहुत हाई लेवल पे ट्रेड कर रहे हैं। वरुण बेवरेजेस रिजल्ट से पहले आपको रिकमेंड भी करा था, अभी मैं दोनों ही स्टॉक में फ्रेश एंट्री अवॉइड करने के लिए कहूंगा, क्वालिटी स्टॉक है।
कैंपस में ऑलरेडी काफी बड़ा पैसा बन गया, यहां से भी तेजी बन सकती है, बट अगर आप शिफ्ट करते हैं तो बाटा और रिलैक्सो आपके लिए एक अच्छे विकल्प हो सकते हैं। Please do Hdfc bank, Abhishek ji. Hdfc bank super stock है और कल इस स्टॉक के लिए काफी बड़ा दिन है, क्यों है वो मैं आपके साथ आगे शेयर करूंगा। बिरला सॉफ्ट दोस्तों, इसमें आपके लिए चार्ट्स पे ब्रेकडाउन हुआ है जो कि स्टॉक में काफी बड़ी गिरावट दिखा सकता है। जितनी जल्दी हो सके इस स्टॉक को आपको ऊपर के लेवल्स दिखाने होंगे। मैं अभी बता दूं करंट मार्केट क्या चल रहा है इस स्टॉक का। इस स्टॉक के बारे में बात करने से पहले मैं आपको जरा स्टॉक का प्राइस देखना चाहूँगा। तो बिरला सॉफ्ट एक्चुअली मिल नहीं रहा है, एक तो मेरे को ना बी सॉफ्ट लिखना होगा आई थिंक। 279 पे अगर इस स्टॉक में तेजी बननी है या फिर इसमें रिवर्सल के संकेत आने तो वो 295 के ऊपर निकलना होगा इस स्टॉक को, अदरवाइज ये स्टॉक आपको काफी बड़ी गिरावट दिखा सकता है। अभी Adani Wilmar कल बहुत बड़ा दिन है इस स्टॉक को, स्टॉक के लिए हमने भी बाय रिकमेंड करा था, बट कल इसमें डिसाइड कर लेंगे निकलना है या रखना है। ले रखे हैं टीसीएस इन्फोसिस, आपके बोलने से ही मुझे ये बताइए कोई शेयर चूज कैसे करें लेने से पहले। तो आप चूज करने से पहले जब आप किसी स्टॉक के लिए लॉन्ग टर्म के लिए खरीदते हो तो रिटर्न ऑन इक्विटी देखो, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय देखो, प्राइस टू वैल्यूएशंस देखो, इन शॉर्ट उसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न देखो। अगर ये सब चीज आपको अच्छी दिखती है फिर पीयर कंपैरिजन करो। अगर मार्केट लीडर है और आपको बाकी पीयर्स के मुकाबले थोड़ा रीजनेबल प्राइस पे मिल रहा है, डेफिनेटली आप ले सकते हैं। सर इन्फोसिस में मोटा प्रॉफिट बुक कर लिया है and wait for correction and doing bottom, बिल्कुल ठीक, आप बहुत अच्छा सोच रहे हो शेखर जी। डिवीज लैब फिर कब लें, कितने प्राइस आएगा बाइंग के लिए, please do suggest. Divi's lab आपको किसी भी गिरावट में दोबारा छत्तीस सौ पे मिलता है, डेफिनेटली खरीदें। अड़तीस सौ पे भी बुरा नहीं है, बट अगर आप अभी खरीद के करंट तुरंत पैसा बनाना चाहोगे नहीं बनेगा। लंबे समय का भी हो तो ये पांच हजार भी जाएगा, लंबे समय का बोल रहा हूं मैं। पीटीसी इंडिया के बारे में बताएं तो इसे मैं कवर नहीं करता हूं, देख के सब कुछ चेक करके बोलना पड़ेगा, उसके लिए टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा, तो माफ़ी चाहूँगा। त्रिवेणी टरबाइन के बारे में कुछ बता सकते हो तो बताना, नहीं बता सकते क्योंकि इसके ऊपर भी मैं ज़्यादा बात नहीं करता हूँ, मैंने शायद आज तक चेक ही नहीं करा इस स्टॉक को। बर्गर किंग ये बहुत पहले बात करते थे, बट अभी मैं इस पर भी कोई टिप्पणी नहीं कर पाऊंगा। भाई अब पोर्टफोलियो, तो मेरे पोर्टफोलियो से आपको कुछ नहीं मिलने वाला, मैं अपने शेयर्स बता दूंगा, आपका व्यू अलग हो मेरा व्यू अलग हो तो मैच नहीं करेगा, तो वो फायदा नहीं है। ट्राइडेंट कब ऊपर आएगा, कब ऊपर आएगा कब नीचे आएगा, तो ये तो शायद बाजार में किसी को नहीं पता, बट स्टॉक अच्छा है इतना कह सकते हैं। तो अभी के लिए इतने ही कवर करते हैं क्योंकि कमेंट्स बहुत ज़्यादा हैं, तो बस खत्म करते हैं क्योंकि वीडियो ऑलरेडी काफ़ी बड़ी हो रही है। अब कल स्टॉक्स के बारे में बात करते हैं जो कल के सेशन में एक्शन में रहेंगे। तो निफ्टी से हीरो मोटोकॉर्प अपने नंबर पेश करेगा, Hdfc लिमिटेड, इसीलिए मैं कह रहा था Hdfc बैंक के लिए कल इंपॉर्टेंट डे है। क्यों? क्योंकि मर्जर हो चुका है डायरेक्टली इनडायरेक्टली अब तो, तो Hdfc के कल रिजल्ट्स आने हैं, कैसे आएंगे देखने वाली बात है। आज हाउसिंग फाइनेंस में LIC housing finance के नंबर्स आए, बहुत ही ज्यादा खराब आए, दस परसेंट स्टॉक की पिटाई हो गई है। इस स्टॉक के नंबर्स देखते हैं, ये तो मार्केट लीडर है अपने सेक्टर में, कैसे आते हैं तो ये कल इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। बड़े नंबर्स की बात करें तो Adani Wilmar कल अपने नंबर्स पेश करेगा, Amara Raja Batteries अपने नंबर्स पेश करेगा, SRF, Gmm Pfaudler, Rain Industries last time results के बाद आठ परसेंट क्रैश हुआ था, ऑलरेडी बहुत अच्छे प्राइस पे वन सिक्सटी एट।
ढाई सौ रुपए का कैंडिडेट है ये स्टॉक। अगर कल रिजल्ट्स अच्छे आ जाएं डेफिनेटली उठाना, खराब आ जाएं गिरे तो फिर भी उठाना। ये स्टॉक अब मौका मिलेगा आपके लिए। UCO Bank, सरकारी बैंकों के तगड़े, तगड़े नंबर आ रहे हैं, इस बैंक के भी देखने होंगे कैसे आते हैं। Vodafone Idea सबका फेवरेट, बट इस स्टॉक को हम हमेशा अवॉइड करने के लिए कहते हैं। अदानी ग्रुप का Adani Total Gas भी अपने नंबर्स पेश करते हुए दिखेगा कल के सेशन में। इंडिगो पेंट्स, कंसाई नेरोलेक के शानदार नंबर आए तो इंडिगो पेंट्स के नंबर्स भी देखने होंगे। Devyani International के स्टॉक भी अपने नंबर्स पेश करने वाला है। वोल्टास के नंबर मार्केट के हिसाब से अच्छे नहीं आए, कल Blue Star अपने नंबर्स पेश करेगा, देखते हैं कैसे आते हैं। Skf India नंबर्स पेश करेगा, Ajanta Pharma अपने नंबर्स पेश करेगा और Sanofi इंडिया अपने नंबर्स पेश करेगा। तो ये स्टॉक्स कल के सेशन में आपके लिए बड़े एक्शन में रहेंगे। अब बात करते हैं इवेंट्स की। तो सबसे पहला इवेंट तो भाई फेड की मीटिंग है, साढ़े ग्यारह बजे आ जाएगी। वही पचहत्तर बेसिस पॉइंट्स का अनुमान है, दिसंबर एंड तक 150 बेसिस पॉइंट्स टोटल बढ़ाने, और सॉरी 125 बेसिस पॉइंट बढ़ाने की बात हो सकती है। कमेंट्री पे फोकस करना है कि किस तरीके की जेरोम पॉवेल साहब कमेंट्री करते हैं, कि एग्रेसिवली रेट हाइक होंगे अभी, क्या चिंता है या इन्फ्लेशन को काबू में आता देख रहे हैं वो, इस तरीके से बात करते हैं। और कल एमपीसी की बैठे आ, मीटिंग में क्या आउटकम आता है वो इंपॉर्टेंट होगा, ये सारी चीजें देखनी होंगी। तो ये थी मेरी वीडियो, होप आपको सब कुछ क्लियरली समझ में आ गया होगा एंड आपको आपका आंसर मिल गया होगा। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.